प्रेगनेंसी के दौरान गर्वती महिलाओं को एक हेल्दी और अच्छा प्रेगनेंसी डाइट लेने की सलाह दी जाती है चूंकि गर्वती महिलाएं जो कुछ भी खाती या पीती है उसका सीधा असर उसके गर्व में पढ़ रहे सिसू पर पढ़ता है प्रेगनेंसी में अनार खाना चाहिए या नहीं प्रेगनेंसी में अनार खाने के क्या-क्या फाइदे हैं और आपको किस तरीके से अनार का सेवन करना चाहिए प्रेंस अनार में कई तरह की पोशक ततो पाए जाते हैं जैसे कि विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, विटामिन B कमपलेक्स, साथी, फाइबर, पोटेसियम, फॉलेट, आयरन, फॉलिक एसिड, मैगनेसियम, फासफोरस जैसे पोशक ततो प्रचूर मातरा में पाए ज प्रेंस चलिए जान लेते हैं प्रेंसि में अनार खाने के क्या-क्या फाइदे हैं प्रेंसि के दौरान अक्सर महिलाओं के सरीर में खून की कमी हो जाती है जिससे उन्हें एनिमिया होने का चांस रहता है और एनिमिया होने से समय से पहले प्रसब होने की संभावना होती है ऐसे में प्रेगनेंसी में अनार का सेवन करना बहुत ही फैदेमन्द होगा क्योंकि अनार में आयरन मौजूद होता है जो प्रेगनेंट महिलाओं के सरीर में खून की कमी नहीं होने देता है समानिता एक स्वस्त सिसु का वजन जन्म के समय धाई किलोग्राम से अधिक होना चाहिए लेकिन आज कल अक्सर महिलाएं कम वजन के बच्चे को जन्म देती है जदि प्रेग्नेंसी के दारान आपके गर्ब में पल रहे सिसु का वजन कम है तो ऐसे में नियमित रूप से अनार का सेवन करना बहुत ही फायदे मंद होगा चूंकि अनार का सेवन करने से गर्ब में पल रहे कमजोर सिसु का वजन बढ़ता है और आपका बच्चा हेल्दी पैदा होता है अनार में विटामिन के प्रचूर मातरा में पाए जाते हैं जो कि प्रेगनेंट लेडी के हड्डियों को मजबूत बनाता है साथी गर्ब में पल रहे भुरून के हड्डियों के विकास में भी काफी मदद करता है प्रेंट से जदी आप प्रेगनेंसी में अनार का सेवन नियमित रूप से करती हैं तो यह गर्बती महिला ही नहीं बलकि गर्ब में पल रहे सिसू के लिए भी बहुत फाइदेमंद है जो कि अनार में फॉलेट पाए जाते हैं जिससे शिसू का दिमागी विकास यानि की मस्तिस्क का ग्रोथ अच्छे से होता है अनार में पाए जाने वाले अंटि आक्सिडेंट बच्चे के दिमाग को विक्सित करने में मदद करता है प्रेंट्स प्रेंट्स प्रेंट्सी में अनार खाने से पेट सम्बंदी सभी समस्याओं के समाधान में मदद मिलती है प्रेंट्सी के दोरान अक्सर महिलाओं को कब्ज, अपच, एसिडिटी की समस्या हो जाती है प्रेग्नेंसी के दारान पेट सम्बंदी समस्याओं से निजात पाने के लिए आप अनार का सेवन कर सकती है क्योंकि अनार में फाइबर मौजूद होता है या आपके पेट से जुड़ी सभी सपरेशानियों को कम करता है प्रेग्नेंसी की पहली तिमाही में थकान या कमजोरी की समस्या अधिक होती है ऐसे में जदी आप अनार का सेवन करती हैं तो या थकान और कमजोरी की समस्या को दूर करता है या आपकी मान स्पेशियों को फिट रखने में मदद करता है इसलिए प्रेग्नेंसी में अनार खाने की सलाह दी जाती है प्रेग्नेंसी में अनार खाने से सरीर में बुलड सर्कुलेशन सही रहता है और सरीर में ऑक्सीजन का लेवल सही बना रहता है इसलिए डिलिवरी के समय सिसू के मस्तिस्क में आक्सीजन की कमी नहीं होती है जदि आप प्रेग्नेंसी के दारान सरीर में आइठन से परिसान रहती है तो आपको अनार का सेवन जरूर करना चाहिए जोकि अनार में मौजुद पोटेसियम और मिनरल्स गर्भावस्था में आइठन से रहत दिलाता है गर्भ में पलड़ है सिसू के मस्तिस्क के विकास के लिए फॉलिक एसिड बहुत ही जरूरी माना जाता है अनार में folic acid पाई जाते हैं जिससे सिसु के मस्तिसक और तंत्रिका तंत्र के विकास में काफी मदद मिलता है इसलिए pregnant महिलाओं को अनार का सेवन करना चाहिए साथ ही आप अनार के juice का भी सेवन कर सकती है अनार के juice का सेवन आपको हमेशा नास्ते के बाद ही करना चाहिए खाली पेट कभी भी अनार के juice का सेवन ना करें फ्रेंस delivery के दारान महिलाओं के सरीर से बहुत ज़्यादा मात्रा में blood loss होता है इसलिए delivery के बाद महिलाओं के सरीर में खून की कमी हो जाती है सरीर में खून की परियापत मात्रा हो इसके लिए अनार का सेवन करना बहुत ही फायदे मंद होगा तो फ्रेंस ये थी जानकारी pregnancy में अनार खाने के फायदे दोस्तो अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेयर कीजिए और पिंक गलो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो आज ही सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल्स आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा इससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो फिर मिलती हूँ एक और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई and टेक केर